नमस्कार दोस्तों, shree knitting में आपका स्वागत है। दोस्तों आज देखिए ये डबल कलर का पैटर्न बनाएंगे हम। बहुत ही सुंदर पैटर्न है और बहुत ईजी है। इस वाले पैटर्न को आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं, बच्चों के कपड़ों में, कार्डिगन पे या फिर टॉप में। और इसको बनाने के लिए हमें इसमें फंदे डालने हैं टू के मल्टीप्लाई। जितने भी आपको फंदे चाहिए इसको दो दो के जोड़ करके फंदे डाल लें। और आप इसको मल्टी कलर में भी बना सकते हैं या फिर आपके पास जैसे थोड़ी थोड़ी ऊन बची रहती है तो उससे भी आप इसको बना सकते हैं। तो आइए मैं आपको स्टार्टिंग से ही बताती हूँ ये हमें कैसे बनाना है। तो यहाँ मैंने ले लिए हैं फंदे, यहाँ ट्वेंटी फंदे हैं टू के मल्टीप्लाई, और ये ग्रीन कलर का है मैंने लिया है। कोई भी कलर आप इसमें ऐड कर सकते हैं। ये मैरून और क्रीम कलर से बनाऊंगी और ये बनाऊंगी मैं ग्रीन और क्रीम कलर से। कोई भी टू कलर कॉम्बिनेशन करके आप ले सकते हैं। तो यहाँ देखिए ट्वेंटी फंदे डाल लिए टू के मल्टीप्लाई और टू रो मैंने इसमें बॉर्डर की बना ली। अब सबसे पहले हमें क्या करना है, ये पैटर्न बनाने से पहले यहाँ पर हमें सबसे पहले टू बेसिक रो बनानी है, सिंपल, एक सीधी और एक उल्टी स्टार्टिंग में बॉर्डर के बाद। पैटर्न बनाने से पहले ही बनानी है ये टू बेसिक रो। ये हमें बस पैटर्न बनाने से पहले एक बार ही बनानी है, आगे हम नहीं बनाएंगे। तो ये है राइट साइड, तो ये पूरी रो मैं एक सीधी बना लूंगी। तो ये एक रो मैंने बना ली है सीधी। अब ये है रॉन्ग साइड, रॉन्ग साइड से फिर मैं पूरी रो उल्टी बना लूंगी। ये हमें एक ही बार बनानी है। आगे ये जो मैं टू रो बना रही हूँ ये हमें रिपीट नहीं करनी, बस पैटर्न बनाने से पहले ही बनानी है। ये टू रो हमारी कंप्लीट होगी। अब है पैटर्न की first row right side. First row में हम इसमें सेकंड कलर ऐड करेंगे। तो मैंने सेकंड कलर ऐड कर लिया, ये क्रीम कलर। अब यहाँ देखिए फर्स्ट फंदा हम सीधा बनाएंगे, एक फंदा। तो ये हमारा एज स्टिच हो गया। अब यहाँ हमें एक फंदा सीधा बनाना है सिंपल। तो स्टार्टिंग में दो फंदे हो गए, एक हमारा एज स्टिच है और एक सीधा। अब देखिए हमें क्या करना है, एक ये वाला फंदा और एक ये वाला। तो इसके बीच का जो है ये एक और दो, जो सेकंड वाला होल है इसमें से सिलाई डाल लेंगे और यहाँ से एक लूप बना लेंगे इस तरीके से, एक फंदा बना लेंगे ऐसे। तो फिर दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक और एक दो।
तो ये तीन फंदे ही हमें पूरी रो में रिपीट करने हैं, एक लूप बनानी है और दो फंदे सीधे। तो फिर से ऐसे ही करेंगे, दो, एक, दो, यहाँ से लूप बनाएंगे और दो फंदे फिर सीधे बना लेंगे, एक और एक, दो, इस तरीके से। तो यहाँ से जो ये तीन फंदे हैं यही हमें पूरी रो में रिपीट करने हैं, एक लूप बनानी है और दो फंदे सीधे। तो इसी तरीके से ये फर्स्ट रो हम कंप्लीट कर लेंगे। तो लास्ट में भी दो फंदे हमारे सीधे बन जाएंगे, स्टार्टिंग में भी दो फंदे सीधे आ जाएंगे और लास्ट में भी। तो ये फर्स्ट रो हमारी कंप्लीट होगी इस तरीके से। तो फर्स्ट रो बन गई है। अब second row wrong side, wrong side में देखिए जो फंदे हमने बनाए हैं वो बनाने हैं और जो लूप वाले फंदे हैं उनको हम स्लिप करेंगे। जो सिंपल फंदे हैं उनको उल्टा बना लेंगे, एक, दो, ये पहले दो फंदे सिंपल थे और ये देखिए जो फंदा नीचे से निकाला हुआ लूप वाला उसको हम स्लिप करेंगे, इसको हमें बनाना नहीं। तो फिर वही दो फंदे जो सिंपल थे वो बना लेंगे उल्टे और ये एक फंदा जो लूप वाला फंदा है इसको बना उतार लेंगे। तो पूरी रो ये इसी तरीके से बना लेंगे। ये सेकंड रो हमारी कंप्लीट होगी। अब third row right side, third row में देखिए कैसे करेंगे। फर्स्ट फंदा हम सीधा ही बना लेंगे सिंपल इस तरीके से। अब देखिए अब ये दो फंदे लेंगे, एक तो ये जो सीधे वाला मतलब सिंपल फंदा और एक ये लूप वाला। तो इनको इधर से ऐसे राइट वाली सिलाई पर डाल लेंगे इस तरीके से, ऐसे लेंगे इधर से तो उतार लेंगे। अब जो ये पिछले वाला फंदा है ये रहने देंगे और इसको जो सिंपल वाला फंदा इसको ऐसे बना लेंगे सीधा इस तरीके से। अभी ये वाला फंदा हमें नहीं बनाना लूप वाला, तो इसको बना लेंगे। अब जो ये दूसरा फंदा है इसको बनाएंगे पीछे की साइड से ऐसे सीधा। तो ये दो फंदे बना लेंगे और ये जो लूप वाला फंदा इन दो फंदों के ऊपर से ऐसे उतार देंगे।
तो इसी तरीके से ये फंदे हमें पूरे रिपीट करने हैं। फिर से ऐसे ही करेंगे, एक ये लूप वाला फंदा और एक ये सिंपल, इनको ऐसे करके दूसरी साइड से राइट वाली सिलाई पर ले लेंगे और पहले ये वाला जो फंदा है इसको बना लेंगे सीधा, फिर ये वाला इस वाली सिलाई पे ये वाला पीछे की साइड से सीधा बनाएंगे और ये लूप वाला फंदा इसके ऊपर से उतार देंगे ऐसे। तो इसी तरीके से पूरी रो बनेगी। फिर से मैं बता देती हूँ, एक लूप वाला फंदा और एक ये सिंपल वाला, दोनों बस ये इधर आगे आ जाएगा और ये वाला फंदा पीछे चले जाएगा। इस तरह राइट वाली सिलाई पर ले लेंगे इनको। देखिए आगे वाला पीछे आ गया, पीछे वाला आगे, और इसको जो सिंपल वाला फंदा इसको बना लेंगे सीधा, और ये फिर जो लेफ्ट वाली सिलाई पे है इसको भी सीधा पीछे की साइड से, और ये लूप वाला फंदा इन दो के ऊपर से उतार देंगे। इस तरीके से पूरी रो हम बना लेंगे। अब ये लास्ट में एक फंदा बच गया, इसको बना लेंगे सीधा। तो थर्ड रो हमारी कंप्लीट होगी और इस तरीके से आ जाएगा ये डिजाइन, ये देखिए ऐसे। तो अब फोर्थ रो है रॉन्ग साइड। फोर्थ रो हम सिंपली बनाएंगे, सारे फंदे इसमें उल्टे बुन लेंगे, पूरी रो उल्टी उल्टी बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए फोर्थ रो हमारी कंप्लीट होगी। यहाँ पे देखिए फोर रो हमारी कंप्लीट होगी और ये पैटर्न बन के आ गया। बस ये फोर रो ही हमें बार बार रिपीट करनी है, बस हमें यहाँ पर कलर चेंज करना है हर बार। हर फोर रो के बाद हमें कलर चेंज करना है। आप यहाँ पर दूसरा कोई और कलर भी लगा सकते हैं या फिर आपका जो ये बेस कलर है वो भी लगा सकते हैं। तो यहाँ मैं जो ये हमारा ग्रीन कलर है वो ही लगाऊंगी। तो मैं आपको एक बार और दिखा देती हूँ करके। बनाने का तरीका सेम यही रहेगा जिस तरीके से बनाया है, बस यहाँ पर कलर चेंज करना है। तो यहाँ देखिए स्टार्टिंग में फर्स्ट दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक दो, ये फर्स्ट रो है, दोबारा फिर रिपीट कर रही हूँ मैं। अब यहाँ फिर देखिए यहाँ पर एक लूप बना लेंगे, इस तरीके से दो ये जो दूसरा होल है उसमें से डाल के फिर दो फंदे सीधे बनाएंगे। तो पूरी रो इसी तरीके से बना लेंगे, दो फंदे सीधे और एक बना लेंगे फिर लूप, फिर दो फंदे सीधे, फिर एक बनाएंगे लूप। बस इसी तरीके से ये फर्स्ट रो हम कंप्लीट कर लेंगे। ये फर्स्ट रो देखिए कंप्लीट हो गई, एक लूप बना ली और दो फंदे सीधे, इसी तरीके से पूरी रो बना ली। अब सेकंड रो इसमें रॉन्ग साइड, सेकंड रो में जो फंदे सिंपल बनाए हैं उनको उल्टा बुन लेंगे सिंपल ही, दो फंदे उल्टे, और जो लूप वाला फंदा नीचे से बनाया है उसको स्लिप कर लेंगे। फिर ऐसे ही करेंगे, जो बनाए हुए फंदे दो सीधे वो उल्टे बना लेंगे और लूप वाला फंदा स्लिप कर लेंगे। ये जो नीचे से निकल रहा, ये अलग ही पता लग जाता है जब बनाते हैं कि कौन सा बनाया हुआ और कौन सा लूप वाला। तो इसी तरीके से ये सेकंड रो भी कंप्लीट कर लेंगे। तो ये सेकंड रो कंप्लीट होगी। अब third row right side, third row same जैसे पहले थर्ड रो बनाई थी ऐसे ही बनाएंगे। देखिए फर्स्ट फंदा हम सीधा बना लेंगे सिंपल। अब देखिए ये दो फंदे, एक ये लूप वाला और एक ये इससे पहले वाला, इस तरीके से राइट वाली सिलाई पर डालेंगे। इधर से सिलाई डालेंगे, ये आगे वाला पीछे कर लेंगे फंदा और पीछे वाला आगे, इस तरीके से। और ये जो पहले वाला फंदा है इसको हम बना लेंगे सीधा ऐसे, और फिर ये जो लेफ्ट वाली सिलाई पर है इसको पीछे की साइड सीधा। तो दो फंदे जो सिंपल वाले में सीधे बन गए और ये जो लूप वाला फंदा इन दो के ऊपर से उतार लेंगे। जैसे पहले बनाया था सेम ऐसे ही करना है, फिर से ऐसे ही करेंगे। ये लूप वाला फंदा और ये दोनों ऐसे करके उतार लेंगे राइट वाली सिलाई पर, और जो ये आगे वाला फंदा है इसको बना लेंगे सीधा। एक ही जो इस लेफ्ट वाली सिलाई वाला भी सीधा बना लेंगे पीछे की साइड से, और ये एक फंदा इसके ऊपर से उतार देंगे। तो इस तरीके से ये पूरा पैटर्न बनके तैयार हो जाएगा।
इस तरीके से बन जाएगी पूरी रो। लास्ट वाला एक फंदा सीधा बना लेंगे। तो ये थर्ड रो हमारी कंप्लीट होगी और ये देखिए पैटर्न बनता आ रहा है इसी तरीके से। और अब fourth row wrong side, fourth row को हम पूरा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर लेंगे। सभी फंदे इसमें सिंपल ही बना लेंगे, पूरी रो उल्टी बुनकर तैयार कर लेंगे। ये फोर रो हमारी कंप्लीट होगी, ये देखिए, और ये पैटर्न बन के आ गया। इस तरीके से ही बना लेंगे सेम, ये फोर रो ही बार बार रिपीट करेंगे, बस कलर चेंज करते जाएंगे जाएंगे और ये हमारा जो पैटर्न है इस तरीके से बन के आ जाएगा। तो ये फोर रो हम इस तरीके से रिपीट करते जाएंगे जैसे ये की है मैंने, और बस कलर चेंज करते जाएंगे हर फोर रो के बाद, और ये इस तरीके से बन जाएगा जैसे ये बना है। देखिए बहुत ही सुंदर लगता है बनकर, आप इसे एक बार जरूर ट्राई करें। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ लाइक व कमेंट करें और मेरी ऐसी ही नई नई वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.